और इस वक्त की बड़ी खबार जमो कश्मीर के डोडा में सुरक्षा बलो ने आतंकियों को घेर लिया है कास्तिगड जंगल के उपरी इलाके में अतंकवादी और सुरक्षा बलो के बीच दो घंटे तक मुठभेड चली है डोडा के जंगलों में तीन आतंकियों के होने की खबर है तीनों आतंकी पहाडी के टॉप पर पहुँच चुके हैं जहाँ पर उन्हें चारों तरफ से खेल लिया गया है अब आतंकियों के भागने की कोई जख़ बाकी नहीं बची है सुरक्षा बल का घेरा पहाडी के टॉप पर बढ़ता जा रहा है तो देख सकते हैं दो तस्वीरे आप अतंकियों से जो मुठबेर हुई और उसके बाद अब तीन अतंकियों भी भी छिपे हुए बताए जा रहे हैं लेकिन पूरे तरीके से सुरक्षा बलो ने उन्हें चारों तरफ से घेर लिया है कि आर्मी की यहां पर गाड़या हैं और यहां से आगे किसी को भी जाने की इजाज़त नहीं यह बिल्कुल Ground Zero की विज्वल से बताया जा रहा है कि जो फाइरिंग यहां पर हुई है तकरीबन दो बज़े के करीब रात को फाइरिंग हुए है और जो फाइरिंग तकरीबन चार बच कर पचास मिनट पर दे दूनों तरफ से फाइरिंग बंद हो गई है और उसके बाद इस पूरे एरिया को कारड़न में लिया गया है हालकि इस operation को अगर देखिए आज जोथा दिन है लगतार इस इनी जंगलों में militant जो आतंगी छुपे हुए है इनी जंगलों में वो छुपे हुए है और जो बड़े-बड़े यहां पर natural caves है उनमें वो छुपकर दिन में रहते हैं और रात की समय जब हमारी सुरक्षाबल इन एरिया में search operation चलाते है तो उन पर जो militant की तरफ से ambush लगाया जाता है और उन पर बाद में firing गी जाती है लेकिन अभी जो update है वो यही है बिल्कुल ground zero की report है कुछ ही मेटर की दूरी पर जो हम आपको बता दी यह बिल्कुल बाटा दश जगा है जो कासिगर का अपर जीज़े आप देख सकते हैं कि जो सेना के जवाना आप देख रहे हुए कि यह बिल्कुल इस area को काडल में लिय है ताकि जो आतेंगी है वो बच निकलने में कहीं से भी उनका कोई भी रास्ता ना हो और उन्हें जल्द से जल्द डेर किया जाए निविज़े टी नेटवर के लिए ground zero से कासिगर दच बाटा आथि लोन